So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। वीडियो की शुरुआत करेंगे HDFC bank limited के साथ। तो काफ़ी बड़ी न्यूज़ उसमें आई है। हालांकि मॉर्निंग से अगर हम देखें तो HDFC हमें टोटली डाउन जाता हुआ नज़र आ रहा है और वही अगर देखा जाए तो आज भी स्टॉक अगर देखें तो बीस रुपये तक की गिरावट बताता हुआ नजर आया। पिछले पाँच दिनों में स्टॉक चौबीस रुपये गिर चुका है और आज पंद्रह सौ सोलह रुपये की क्लोजिंग इसने दी। गिरावट के बावजूद एक बड़ी न्यूज़ आ रही है। जापान की एक एम यू एफ जी जो है वो एक बड़ा इन्वेस्टमेंट करने जा रही है, लगभग टू बिलियन डॉलर का। H D H D B financial service जो है, जो HDFC की बैंक, HDFC bank जो है उसकी N B F C arm company है, उसमें एम यू एफ जी की ओर से टू बिलियन डॉलर का एक बड़ा इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है। तो ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ है। एम यू एफ जी है क्या? तो यहाँ पर अगर देखें Mitsubishi U F J financial group Inc, यहाँ पर इसका पूरा नाम है, is in advance talk to invest up to two billion dollar in non banking lender H D B financial service, subsidiary of India's largest private sector lender HDFC bank. तो ये काफ़ी बड़ी पॉजिटिव चीज़ है। Uh, the proposed uh, investment by MUFG is likely to value the non-bank lender at close to ten billion dollar. तो ये जो इन्वेस्टमेंट है लगभग दस बिलियन डॉलर तक का जा सकता है और नाइन्टी परसेंट तक का स्टैक ये होल्ड करते हैं एन बी एफ सी जो एच डी बी फाइनेंशियल्स है उसमें। तो ये काफ़ी बड़ी चीज़ है। तो यहाँ पर अगर देखें इसका एक पॉजिटिव इफेक्ट पड़ सकता है अपकमिंग ट्रेडिंग सीजन मंडे के दिन। यहाँ पर एक अच्छी रैली इस पर्टिकुलर शेयर्स में आ सकती है। इस पॉइंट के ऊपर आप आने वाले टाइम में ध्यान दे सकते हो। तो यहाँ पर अगर देखें न्यूज़ काफ़ी हद तक पॉजिटिव है और उम्मीद है कि आने वाले टाइम में यहाँ पर जो है एक बढ़त हमें देखने को मिले। और वही अगर देखें तो HDFC में अपकमिंग ट्रेडिंग सीजन भी आप पॉजिटिव रह सकते हो, अच्छे रिटर्न आपको मिल सकते हैं। आज स्टॉक में गिरावट रही है, एक बड़ी मुसीबत है इस शेयर में, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें आज भी स्टॉक में गैप डाउन रहा है और यहाँ पर स्टॉक में गैप डाउन के पीछे का रीज़न भी मैं आगे बताने वाला हूँ आपको। तो यहाँ पर हम बात कर लें अगर स्टॉक में पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम पर, तो पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम पर देखें या फिर थर्टी मिनट के चार्ट फ्रेम पर, तो एक क्रूशियल लेवल पे जो HDFC है वो यहाँ पर खड़ा है, ठीक है। तो ए वाली जो ट्रेड लाइन हमने बनाई है एक आईएमपी सपोर्ट का यहाँ पर एक काम कर रही है।
अगर ये सपोर्ट ब्रेक होता है तो शेयर में यहाँ से एक फॉल जो है कंटिन्यू हो सकता है, ठीक है। एक गिरावट जो है स्टॉक में कंटिन्यू हो सकती है, क्योंकि पहले शेयर में एक सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जा चुका है और अभी अगर ये लेवल ब्रेक हुआ तो स्टॉक में यहाँ से एक फॉल जो है वो आ सकता है। और वही अगर हम बात कर लें तो स्टॉक में जो है कितनी ये गिरावट हो सकती है, तो यहाँ पर गैप की बात करें तो गैप पेंडिंग पड़ा हुआ है लगभग बारह रुपये से लेके अगर बात कर लें तो शेयर में लगभग तेईस रुपये का गैप पेंडिंग पड़ा है। तो एक गैप फिल करने के लिए डाउन साइड की ओर आने की कोशिश कर सकता है, तो इस पॉइंट के ऊपर ध्यान रखो। तो यहाँ पर ये लेवल्स जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। अभी आ, कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स है जैसे जस्ट डायल, तो काफ़ी अच्छी तेज़ी रही है और स्टॉक में अपकमिंग ट्रेडिंग सीजन भी काफ़ी बड़े मोमेंटम्स आने वाले हैं। आठ सौ चौरानवे रुपये अस्सी पैसे पे क्लोजिंग रही है इसकी, चौबीस रुपये नब्बे पैसे के अराउंड तक के रिटर्न्स रहे हैं। काफ़ी बेहतरीन रैली जो है जस्ट डायल में हमें देखने को मिल रही है। और वही अगर हम देखें तो स्टॉक में थर्टी मिनट के चार्ट फ्रेम पर आज तो इसमें गिरावट रही है। मॉर्निंग में एक बढ़त रही थी, फिर उसके बाद एक बड़ी कैंडल बन गई डाउन साइड की ओर। और वही अगर देखें तो कहीं ना कहीं इस रेंज के ऊपर ये सस्टेन नहीं कर पाया आज, ये वाली रेंज के ऊपर है आज सस्टेन नहीं कर पाया, तो एक इंपॉर्टेंट लेवल है ये भी। बट दो घंटे के टाइम फ्रेम पर मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें क्लियर कर देता हूँ कि स्टॉक में अगर देखें जल्द ही एक बड़े लेवल अचीव होने वाले हैं। दो घंटे के टाइम फ्रेम पर अगर आप देखोगे इस पॉइंट से गिरावट है, यहाँ से फॉल देखने को मिला और एग्जैक्टली आज उसी लेवल के अराउंड फॉल रहा, यहाँ से मल्टीपल टाइम में गिरावट बता चुका है। बट ये लेवल के अराउंड ये पूरी तरीके से जाने की कोशिश करेगा, क्योंकि डे वन के टाइम फ्रेम पर भी हम थोड़ा और पीछे चलते हैं तो डे वन के टाइम फ्रेम पर भी अगर देखें इसी ट्रेड लाइन से ये बड़े फॉल बता चुका है। तो यहाँ पर अगर देखें एक बड़ा चांस है स्टॉक में ए लेवल ब्रेक करने का, एक बड़ा चांस है यहाँ पर ये ब्रेक करने का, और ये ब्रेक अगर कर देता है तो स्टॉक में यहाँ से एक अच्छी रैली आ सकती है। तो इस पर्टिकुलर शेयर में आप पॉजिटिव रह सकते हो, क्योंकि आने वाले टाइम में स्टॉक में एक बड़े लेवल पे एक बड़ा ब्रेकआउट मिल सकता है और बड़े लेवल जो है अचीव वहाँ पर हो सकते हैं। जैसे ये वाली जो रेंज है, इस रेंज के अराउंड आने की कोशिश कर सकता है ए लेवल अगर ब्रेक होता है तो। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें एक बड़े लेवल पर जाने की पूरी कोशिश इसकी हो सकती है, एक नए हाई की ओर जाने की पूरी कोशिश यहाँ पर स्टॉक कर सकता है। ये वाला लेवल ही ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है, तो यहाँ पर आप पॉजिटिव रह सकते हो। तो देखेंगे आगे इसमें क्या होता है। D MART की भी बात कर लेते हैं। D MART में अगर देखें चार हज़ार सात सौ पैंसठ रुपये पचासी पैसे की क्लोजिंग रही, ग्यारह रुपये पचासी पैसे के अराउंड तक के अच्छे रिटर्न्स रहे। मॉर्निंग में ही इसने चार हज़ार आठ सौ के अराउंड तक का हाई लगा दिया था, जो बेहतरीन हाई था, इक्यावन रुपये तक की तेजी रही, बट उसके बाद गिरावट रही।
D mart में इसके लेवल्स क्या कहते हैं, किन पॉइंट्स के ऊपर हमें ध्यान देना चाहिए, तो लेवल्स काफ़ी शानदार है। स्टॉक में अगर देखिए अपकमिंग ट्रेडिंग सीजन भी पॉजिटिव रहने लायक लेवल्स यहाँ पर बन रहे हैं। स्टॉक में अगर देखिए ये वाला रेंज अगर ब्रेक हो गई तो स्टॉक में अच्छी तेज़ी आ सकती है, क्योंकि एक प्रॉपर अपसाइड डाउन मोमेंटम जो है शेयर यहाँ पर शो कर रहा है। जैसे यहाँ पर ये लेवल्स की बात करें तो एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न के साथ साथ पॉल एंड फ्लैग टाइप पैटर्न भी कह सकते हो। ब्रेकआउट अगर आता है तो यहाँ से एक अच्छी तेज़ी आ सकती है। साथ ही अगर हम बात कर लें स्टॉक में वन आवर के टाइम फ्रेम पर भी देखें तो यहाँ से एक अच्छे मोमेंटम सही बता रहा है। और वन वीक के टाइम फ्रेम पर अगर देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक बड़े ब्रेकआउट यहाँ पर ये शेयर बताने की कोशिश यहाँ पर कर रहा है। एक बड़े लेवल पे अगर देखें तो यहाँ पर एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न शेयर में बन रहा है। ब्रेकआउट के बाद इसने सस्टेन करके एक अच्छी रैली बताई है, तो स्टॉक यहाँ से सीधा पाँच हज़ार आठ सौ के अराउंड अगेन जाने की कोशिश इसकी हो सकती है। तो ये बड़े रेंज यहाँ पर कवर कर सकता है शेयर, तो इस पॉइंट के ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए। एक स्प्लिट शेयर को डिस्कस कर लेते हैं। स्प्लिट शेयर का नाम है भारत बिजली लिमिटेड। इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट बनाने वाली कंपनी है। छः हज़ार पाँच सौ चौपन रुपये का ये शेयर है। दो सौ पैंतीस रुपये के अराउंड तक अगर आप देखोगे तो स्टॉक में आज गिरावट रही। स्प्लिट होने वाला है शेयर आने वाले टाइम में, तो स्प्लिट कितना होगा तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो यहाँ पर अगर देखें तो टेन एच टू फाइव का स्प्लिट जो है यहाँ पर कंपनी की ओर से अनाउंस किया जा रहा है। और ten H two five split यानी अगर देखें तो आपके पास अगर इस कंपनी के दस शेयर हैं तो दस शेयर जो है वो यहाँ पर पाँच शेयर में सॉरी पाँच शेयर है तो दस शेयर में टूटने वाला है। चौबीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस से पहले बाय करोगे तो बिल्कुल आपको इसका बेनिफिट मिलने वाला है। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें जो है हम डिस्कस कर चुके हैं इन पर्टिकुलर शेयर्स को लेकर इस वीडियो में। तो आई होप वीडियो आपको हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इनका एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में। Thank you.